हेलो दोस्तों, आज हम बना रहे हैं करेले की सब्ज़ी। कोई सा भी साइज़ के करेले आप ले सकते हैं, छोटे बड़े, और उसको इस तरह से कट करिए। बीज का बीज हम निकाल देंगे और उसके बाद तीन बड़े बड़े पीसेज इसके करेंगे, उसको बीच में से हम कट कर देंगे। और उसके बाद हम इसमें डाल रहे हैं नमक, हल्दी और अमचूर, और इसे हम छोड़ देंगे रात भर के लिए। अगर आप शाम को बनाना चाहती हैं तो सुबह आप ये काम कर सकती हैं। देखिए, ओवरनाइट मैंने रखा था और ये कटा हुआ भी मैं इसी में मिला दूँगी अब। उसके बाद एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे और हम इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। इसको मैं दो हिस्सों में फ्राई करूँगी। और ये देखिए, इसको बार-बार चलाना नहीं है, एक बार हम ढक्कन लगाएँगे और उसके बाद चलाएँगे। बार-बार चलाने से हमारे जितने भी फ्राई करने वाली सब्जियाँ हैं वो जल्दी फ्राई नहीं होती हैं। तो इसी तरह से हम इसको पूरा फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, इसी थाली में मैंने इसे निकाला है और बाकी के बचे हुए करेले को भी हम फ्राई कर देंगे। दोस्तों, ये बहुत टेस्टी बनता है और बच्चे भी इसे बड़े चाव से खाएँगे। बाकी मसाला इसमें कुछ नहीं पड़ता है एक्स्ट्रा, बस हमें सौंफ लेना है, मीठा सौंफ जो हम लोग खाते हैं वो इसमें पड़ेगा। अब देखिए, मैं तेल निकाल दूँगी और इसी तेल के अंदर मैंने लहसुन और अदरक को चॉप करके रखा था, वो डाल दिया है। वो जब फ्राई हो जाए तो मैं बड़े चम्मच सौंफ डाल रही हूँ। सौंफ कंपलसरी है। जैसे ही मैंने इसको डाला और उसके तुरंत इसको फ्राई नहीं करना है, हमें चॉप करा हुआ प्याज डाल देना है। आप प्याज चॉप नहीं करते हैं तो कद्दूकस आपको करना पड़ेगा, मिक्सी में ग्राइंडर मत करिए। उसके बाद हम इस अच्छी तरह से प्याज को फ्राई करेंगे। नमक मैं इसमें डाल रही हूँ, हल्दी, मिर्च, धनिया पाउडर और थोड़ा सा हम इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला। उसके बाद इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे और जब तेल छोड़ने लगेगा, मैं इसमें डाल रही हूँ टमाटर, जिसे मैंने पेस्ट किया है ग्राइंडर में। टमाटर डालने के बाद हम थोड़ी देर इसे मिलाएँगे और उसके बाद हम इस पर डालेंगे थोड़ा सा पानी। दोस्तों, ये ग्रेवी बहुत ही टेस्टी बनती है। आपको सौंफ दो बड़े चम्मच लेने हैं और करेले का मेजरमेंट एक करेला एक जन के लिए आराम से हो जाएगा। और जब देखिए इस तरह ग्रेवी पकने लग जाए तो हम इस पर डालेंगे अपने फ्राई किए हुए करेले और उसके बाद हम डालेंगे थोड़ा सा पानी। पानी डालने के बाद हमें इसे चार पाँच मिनट पका लेना है और पानी हम इतना डालेंगे कि हमारा जो करेला है वो इसके अंदर डीप हो जाए। उसके बाद ये करेला सॉफ्ट हो जाता है और उसके बाद देखिए यम्मी करेले की सब्ज़ी। दोस्तों, आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिए। आप इसको पराठे के साथ सुबह ले सकते हैं, पूरी दाल चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं। यकीन मानिए बच्चे भी इसको बड़े चाव से खाने वाले हैं। इसको सुबह नाश्ते के लिए बनाया है।
तो मैं इसको पराठे के साथ सर्व कर रही हूँ। आप किसी भी टाइम, तीनों टाइम कभी भी इसे बना सकते हैं। तो दोस्तों, बनाइए और खाइए और अपना ख्याल रखिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरी।